Asslam O Alaikum I hope you're all well. तो हमारे हमने ActiveVoice और PassiveVoice स्टार्ट किए हुए हैं और फाइनली हमारे ये भी कंप्लीट हो चुके हैं। आज इंशाल्लाह हो जाएंगे, आज लास्ट है इसका lecture। तो सबसे पहले आपने मेरी वीडियो को लास्ट तक देखना है और लाइक भी किया करें वीडियो को अगर आपको पसंद आती है, और फीडबैक्स दिया करें। तो देखते हैं जो हमने आज वाला करना है वो कौन से वाला टेंस है। आज लास्ट वाला है, तो इसके बाद हम नेक्स्ट कुछ और स्टार्ट करेंगे इंशाल्लाह। तो देखते हैं आज वाला जो हमने करना है वो है Future Perfect। Future Perfect में क्या होता है, इसका पहले मेथड देखें ActiveVoice में। ActiveVoice में क्या होता है, Future Perfect में कौन से हेल्पिंग वर्ब यूज़ होते हैं और इसमें कौन सी फॉर्म यूज़ होती है, तो देखते हैं। ActiveVoice में will have और शैल have use होता है Future Perfect के सिंपल में, और थर्ड फॉर्म यूज़ होती है। इसके सिंपल में भी थर्ड फॉर्म यूज़ होती है, इसमें तो कोई आपको कंफ्यूजन क्रिएट क्रिएट नहीं होगी। इसके PassiveVoice में भी थर्ड फॉर्म यूज़ होगी क्योंकि इसके तो ActiveVoice में ही थर्ड फॉर्म यूज़ होती है। आगे इसका देखें, अब जब हम इसका सिंपल बनाएंगे, जैसे है I shall have played football, I के साथ क्या यूज़ होता है, शैल, तो इसलिए यहाँ पे क्या आया, I shall have played football. ये तो हो गया ActiveVoice। और जब हम इसका PassiveVoice बनाएंगे तो क्या यूज़ होगा, will have, shall have, ये तो यूज़ होगा ही, मतलब कि हेल्पिंग वर्ब वही रहेंगे, लेकिन इसमें किसका एडिशन होगा, बीन का। इसमें बीन यूज़ होगा, जैसे हैज़ और हैव में हुआ था ना, इसमें शैल have और will have में भी बीन यूज़ होगा और थर्ड फॉर्म तो वैसे ही रहेगी। तो ये किस तरह बनेगा, football will have been played by me, football will have been played by me. अब आप कहेंगे कि यहाँ पे विल क्यों आया, क्योंकि यहाँ पे तो फुटबॉल आ गया, पहले तो आई था, आई के साथ शैल यूज़ होता है, तो इसलिए यहाँ पे will use हुआ है। आगे एग्जाम्पल्स देखें और देखें कुछ। You will have taken breakfast, you will have taken breakfast. अब इसका जब बनाएंगे PassiveVoice तो कैसे बनेगा, breakfast will have been taken by you, breakfast will have been taken by you. Next वाला देखें, नेक्स्ट कौन सी एग्जांपल है, they will have read the newspaper. इसको आपने रीड नहीं पढ़ना, क्या पढ़ना है, रेड, क्योंकि थर्ड फॉर्म है। थर्ड फॉर्म क्या होती है, रेड, लिखने में रीड ही होती है, पढ़ने में रेड होती है। आगे the newspaper will have been read by read by them. The newspaper starting पे आ जाएगा, will have वैसे ही रहेगा, बीन का एडिशन होगा और रेड बाय देम, दे क्या बन गया, देम। आगे नेक्स्ट देखें, they will have sorry who will have made a noise, who will have made a noise. तो ये किस तरह हु जब होता है तो क्या होता है? By whom will a noise have been made, by whom will a noise have been made. Next, will he, will he have taught English. तो ये इंट्रोगेटिव में है तो ये इंट्रोगेटिव में ही रहेगा। Will English have been taught by you, will English have been taught by you. आगे he will have won a prize, he will have won a prize. He के साथ will have use हुआ क्योंकि ही, she, it और सिंगुलर नाउन के साथ क्या यूज़ होता है? Will have. I, we, I we के साथ यूज़ होता है सिर्फ शैल, बाकी सबके साथ क्या यूज़ होता है? Will have. आगे ये किस तरह बनेगा? अ प्राइज़ जो स्टार्ट पे आ जाएगा, a prize will have been won by him, prize will have been won वैसे ही रहेगा क्योंकि थर्ड फॉर्म बाय हिम। आगे you will have helped us, you will have helped us, we shall have been helped by you. देखिए डिफरेंट सा बना है क्योंकि देखिए you will have helped us, end पे अस था ना, तो अस क्या बन गया? वी, वी बन गया ना, तो वी के साथ क्या यूज़ होता है? शेल, इसलिए हमने यहाँ पे शेल यूज़ किया। We shall have been helped by you. You क्यों लिखा? You starting पे था तो यू यू ही रहता है। अस को हमने चेंज करके किस में किया? कन्वर्ट we में, और वी में जब कन्वर्ट हुआ तो वी के साथ कौन सा हेल्पिंग वर्ब यूज़ होता है? शेल, इसलिए हमने यहाँ पे शैल have been use किया। तो ये सारे हो गए हैं। ये भी ये लास्ट था हमारा, कौन सा था ये? फ्यूचर परफेक्ट। हमारे सारे कंप्लीट हो गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और अब हम नेक्स्ट कुछ करेंगे, जो भी अच्छा सूटेबल लगा मुझे मैं करवाऊंगी आपको इंशाल्लाह। तो बस आप ऐसे ही अप्रिशिएट करते रहिएगा और वीडियो को लाइक करते रहिएगा और बहुत सारा दुआओं में याद रखिएगा। अब मैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ आऊँगी, तब तक के लिए तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, दुआओं में याद रखिएगा। अब दोबारा कह रही हूँ। और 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 क्या था, हाँ, मेरी वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। Jazak'ALLAH!❤.